लो है लो दोस्तों हम देख सकते हैं कि मैंने यहां पर एक कमांड दे रहा हूं और उसके बाद मुझे हैं लिखा रहा है इस रिक्ष्ट और इसको कैसे टिक किया जाए यह सकते हैं command prompt को खोला है वो administrator की तरह नहीं कोला है इसलिए administration में हम कोई भी यहाँ पे changes नहीं कर सकते हैं तो इसको हटाने के लिए कैसे किया जाएए इसके हटने के लिए मैं को दिखाता हूँ सबसे पहले यहाँ पर रिस्ट हाऊँ अब दूसरा broadband अब बेखे है जो command के लिए वो बोल रहा था कि this requires elevation आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह मैंने अब मैंने दिया यह देखिए यह सारा का सारा फाइल यहाँ पर आपने आप आगे command run कर गया और यह सारे के सारे फाइल सक्सेस्वले क्रीटेड हो गए तो जब भी आपको ऐसा मेसेज आए कि this operation requires elevation तो आपको command from current administrator मोड में जाके खौलना है वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को सेयर करें thank you very much आगे कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लेखें मैं आपकी पूरी मादद करने की कोशिस करूग है